Subscribe to our channel, press the bell icon. विद्यार्थी मित्रांनो, दहावीच्या पाचवी कविता khopya madhi khopa यामध्ये आपले स्वागत आहे। अज़ीज़ तुलबा तालिबात, आज हम जमात दहुम यानी दसवीं जमात के khopya madhi khopa ये नज़्म पढ़ेंगे। इसे लिखा है बहिना भाई चौध बहिनाबाई चौधरी ने। ये 1880 में पैदा हुई और 1951 में इनका इंतकाल हुआ। शेतकऱ्याच्या कुटुंबातील संसारी स्त्रीची सुखदुःखे अनुभवताना अंतस्फूर्तीने बहिणाबाईंनी काव्यनिर्मिती केली। यानी किसी किसान के घर में पैदा हुई एक ख़ातून ने अपने तौर पर जो का यहाँ पर कविता लिखी है उसके बारे में यहाँ पर बयान किया गया है। माणुसकी, निसर्गाशी समरस समरसता, डोळस श्रद्धा आणि खेड्यातील समूह जीवनाची जाणीव त्यांच्या कवितेतून दिसून येते। इंसानियत और फितरत से लगाव उनके और गांव की ज़िंदगी की जो बातें हैं उनके इस कविता से दिखती है, समझ में आती है। मनातला जातिवंत जिव्हाळा प्रकट करणारी अल्पअक्षरी शैली, भोवतालच्या निसर्गाची, मानवी जगण्याची खानदेशी बोलीतील सहजस्फूर्त आविष्कार ही त्यांच्या कवितेतील वैशिष्ट्य आहे। बहिणाबाईच्या मृत्यूनंतर त्यांचे पुत्र कविवर्य सोपानदेव यांनी आचार्य अत्रे यांच्या प्रोत्साहनामुळे बहिणाबाईची गाणी एकोणीसशे बावन्न हा कविता संग्रह प्रकाशित केला। बहिणाबाई चौधरी इन्होंने अपनी एक अलग शैली में निसर्ग के में रहने वाले, जीने वाले जानवरों, जानदारों के एक खानदेशी बोली में बहुत बेहतरीन अंदाज में इसे पेश किया है। बहिनाबाई की मृत्यु के बाद कविवर्य उनके जो बच्चे थे सोपान देव, उन्होंने आचार्य अत्रे के प्रोत्साहन से बहिणाबाईची गाणी ये कविता संग्रह प्रकाशित किया है। प्रस्तुत कवितेत कवयित्रीने सुगर्ण पक्षी व माणूस यांची तुलना करून सुगर्ण पक्ष्यामध्ये असणाऱ्या सृजनशीलतेचे वर्णन केले आहे। इसके इस नज़्म में, इस कविता में एक सुगरन पक्षी यानी बया एक परिंदा है, उसके और इंसान के बीच में मौजूद जो आ, समानता है उसे पेश करने की कोशिश की है। सुगर्ण पक्षाप्रमाणे माणसाने आपल्या निसर्गदत्त देणगीचे उपयोग करून सौ सौंदर्य दृष्टीने नवनिर्मिती करावी असा संदेश दिला आहे। सुगर्ण ये प, बया की तरी जो परिंदा है इसी की तरह इंसान ने भी निसर्ग यानी फितरत की जो देन है, देनगी है, उसके हिसाब से और इसे खूबसूरत बनाने की कोशिश करना चाहिए। पहले इसे पढ़ लेंगे फिर इसे हम समझेंगे।
अरे khopya madhi khopa, khopya madhi khopa, सुगरणीचा चांगला, सुगरणीचा चांगला, देखा पिलासाठी तिने, देखा पिलासाठी तिने झोका झाडाले टांगला, झोका झाडाले टांगला। पिले निजली खोप्यात, पिले निजली खोप्यात, जसा झुलता बंगला, जसा झुलता बंगला, तिच्या पिलामधी जीव, तिच्या पिलामधी जीव, जीव झाडाले टांगला, जीव झाडाले टांगला। खोपा इनला इनला, खोपा इनला इनला, जसा गिलक्याचा कोसा, जसा गिलक्याचा कोसा, पाखराची कारागिरी, पाखराची कारागिरी, जरा देख रे माणसा, जरा देख रे माणसा। तिची उलुशी चोच, तिची उलुशी चोच, चो तोच तेच दात तेच ओठ, तेच दात तेच ओठ। तुले देले, तुले देले रे देवाने, तुले देले रे देवाने, दोन हात दहा बोट, दोन हात दहा बोट। बहीणबाईची गाणी। अब यहाँ जो घोंसला नज़र आ रहा है ये बया का घोंसला है। इसे वीवर बर्ड भी कहते हैं, हम इसे शिंपी भी कहते हैं और इसे सुगरनी भी कहते हैं। पहले समझेंगे खोपा किसे कहते हैं। खोपा एक घरटे होते हैं, यानी कि एक घोंसला होता है, पक्ष्याचे घरटे। देखा यानी पहा, देखो। टांगला यानी लोंबट ठेवला, टंगा कर रखा। झूलता यानी झूलनारा यानी झूलने वाला। आंदोलने घेणारा, झोंके घेणारा यानी हवा के झोंके से हिलने वाला। इनला यानी जिसे बुना हुआ, बुनवट किया हुआ, विनलेला। कारीगिरी यानी कौशल्य, कसब। उलूशिच यानी इवली, छोटी सी चिमुकली। दिले यानी दिले। सुगरनी क्या है? ये एक पक्षिणी है। अच्छा, गिलक्याचा कोसा बोले तो सुकलेल्या घोसाळ्यातल्या डोक्याने नक्षीदार जाळीचा सांगडा, यानी सूखी हुई घास से बनाया गया एक खोपा होता है, उसे क्या कहते हैं? खोपा। उसे घोंसले को खोपा कहते हैं या फिर गिलक्याचा कोसा। अरे khopya madhi khopa यानी घोंसले में घोंसला है। सुगरणीचा चांगला यानी बया का बहुत ही खूबसूरत है, चांगला है। देखा पिलासाठी, देखो बच्चों के लिए। झोका झाडाले टांगला, उसने क्या किया है? ये झोंका यानी छोटा सा, अम, जो झूला है वो झाड़ को टांग दिया है। पिले निजले खोप्यात यानी उसके जो बच्चे हैं वो खोप्यात बैठ गए हैं। जसा झूलता बंगला, जैसे कि झूलता बंगला है, यानी उसका जो घर है वो झूलता बंगला है। तिच्या पिलामधी जीव जीव झाडाले टांगला, और उसका जो जीव है, उसकी जो जान है वो पिल्लों में है यानी बच्चों में है।
और उसने क्या किया है, उसे झाड़ पर टांग दिया है। खोपा इनला इनला जसा गिलक्याचा कोसा। अब जो खोपा है वो कैसा है, इनला है यानी बुना हुआ है। और वो खोपा इनला इनला जसा गिलक्याचा कोसा, जैसे सूखी हुई घास का घास का एक नक्शीदार जाला है, वैसा ही उसका जो खोपा है वो नज़र आता है। पाखराची कारागिरी ज़रा देख रे मानसा, यानी परिंदे की जो कारागिरी है इंसान तू देख ले। तिची उलूशी चोच तेज दांत तेज ओठ, इसकी जो चोंच है वो उल्लूशी यानी थोड़ी सी है, बहुत छोटी सी है, चिमुकली है। तेज दांत तेज ओठ, वही दांत है और वही ओठ है यानी होंठ है। तुले दिले रे देवा ने दोन हाथ दहा बोट, और यहाँ पर शिकायत कर रही है कि तुझे खुदा ने दो हाथ और दस उंगलियाँ दिए हैं। चलिए इसका खुलासा समझते हैं। बहिणाबाईची खानदेशी बोलीत आपल्या कवितेत सुगरणीचे घरटे बांधण्याचे कसब समजावून सांगतात। यानी बहिणाबाई ने इस इसे खानदेशी बोली में बोलने की कोशिश की है कि कितना ये खूबसूरत घरटा जो है घोंसला है सुगरनी ने यानी बया ने बांधा है। इंसान ने उसे देखना चाहिए, उसे बुना है, उसे झाड़ को लटकाया है झूले की तरह। उसके बच्चे कितने खूब खूब है वो टांगते हैं, लेकिन उसका दिल तो बच्चों में है, यानी कितना। और ये क्या है, एक बंगले जैसा है और वो बच्चों पर बहुत माया करती है, उसे अपन उसकी सारी ज़िंदगी बच्चों में लगी हुई है। और इसीलिए ऐसा लगता है कि जो सुगरनी का जो घोंसला है या खोपा है या बया का जो घोंसला है वो नक्शीदार जाली से बना हुआ है, बहुत ही खूबसूरत नज़र आता है, आपने भी देखा होगा। और ये परिंदे की कौशल को समझना चाहिए इंसान ने और उसके ऊपर अमल करना चाहिए। अब उसकी छोटी सी चोंच है, उससे वो बड़े बड़े काम करते हैं और ख़ूबसूरत फितरत के नज़ारों को बढ़ाते रहते हैं। और उसकी कौशल्य निर्मित से इंसान ने भी क्या करना चाहिए, सबक लेना चाहिए और एक अपनी इस फितरत को बेहतर बनाने में कोशिश करना चाहिए। अगले वीडियो में हम इसकी कृति के साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।